Hello friends, welcome to my channel Swastik classes. आज के वीडियो में हम लोग Simplification it mean सरलीकरण के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसलिए आप लोग आज के वीडियो को पूरा और ध्यानपूर्वक जरूर देखिएगा। तो फ्रेंड्स, Simplification के क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले सबसे पहले हम लोग को BODMAS का नियम जानना अति आवश्यक है, क्योंकि इस नियम के बिना हम लोग Simplification के क्वेश्चन नहीं सॉल्व कर पाएंगे। क्योंकि अगर इस नियम के बिना अगर हम लोग क्वेश्चन सॉल्व भी करते हैं तो हम लोग का क्वेश्चन गलत हो जाता है। तो आइए जानते हैं BODMAS का नियम क्या होता है। देखिए, BODMAS का नियम ये कहता है कि बी फॉर ब्रैकेट, जो कि यहाँ दिया गया है, ओ फॉर ऑफ, और उसका हिंदी क्या होता है का, डी फॉर डिवाइड, जिसका साइन आप लोग जानते हैं, M for multiply, it means गुणा दिया गया है, A for addition, it means plus, और एस फॉर सब्ट्रैक्शन। तो फ्रेंड्स, जानिए कि अब इस नियम का यूज़ कैसे हम लोग क्वेश्चन में करते हैं। तो जैसे आपका फर्स्ट नंबर क्वेश्चन दिया है थर्टीन माइनस ब्रैकेट में दिया गया है एट इंटू टू, फिर ब्रैकेट क्लोज है, फिर प्लस थ्री दिया गया है। तो इसमें सबसे पहले हम लोग जो ब्रैकेट में दिया गया है इसको सॉल्व करेंगे, क्योंकि BODMAS के नियम में सबसे पहले क्या पड़ता है, बी पड़ता है, और बी फॉर ब्रैकेट होता है, it means bracket के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। Then क्या आता है, ऑफ, ऑफ तो दिया नहीं है, उसे छोड़ देंगे। Then उसके बाद डिवाइड का साइन आता है, डिवाइड भी नहीं दिया है फर्स्ट क्वेश्चन में। Then क्या आता है, मल्टीप्लाई, तो मल्टीप्लाई इसके अंदर है, इसको सॉल्व करेंगे। Then plus और उसके बाद सब्ट्रैक्शन। यही BODMAS का नियम कहता है कि इसी के अकॉर्डिंग आप लोग Simplification के क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए। तो आइए फ्रेंड्स, पहला क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। जैसा कि फ्रेंड्स आप लोगों को पता है कि BODMAS के अकॉर्डिंग सबसे पहले हम लोग को क्या सॉल्व करना रहता है, ब्रैकेट के अंदर का। Then आइए इसे सॉल्व करते हैं। थर्टीन जो है वो तो उसी तरह आप लिख देंगे, then minus लिख देंगे, उसके बाद ब्रैकेट के अंदर है एट इंटू टू, तो एट में टू का मल्टीप्लाई करते हैं क्या आता है, सिक्सटीन आता है, तो वो चीज़ आप लिख देंगे। Then bracket हट जाएगा। Then उसके बाद प्लस का साइन है, आप लोग प्लस लिख लेंगे, उसके बाद थ्री लिख देंगे। Then क्या करना है फ्रेंड्स, जो भी प्लस वाले हैं, जैसे यहाँ प्लस थ्री दिया गया है, यहाँ प्लस थर्टीन, आगे कोई साइन नहीं होता है, मतलब क्या होता है प्लस, it means ये प्लस थर्टीन है, ठीक है। तो प्लस और प्लस एक पास लेते आइए, मतलब थर्टीन प्लस थ्री एक साथ लिख दीजिए और माइनस सिक्सटीन जो है इधर लिख दीजिए, ठीक है। Then BODMAS के अकॉर्डिंग हम लोग उसके बाद क्या सॉल्व करना रहता है, ब्रैकेट के बाद ऑफ, तो ऑफ तो दिया नहीं है, फिर डिवाइड भी नहीं दिया है, मल्टीप्लाई भी नहीं है। Then क्या आता है प्लस, तो थर्टीन और थ्री को ऐड करेंगे, कितना आएगा सिक्सटीन, ठीक है। और यहाँ पे माइनस सिक्सटीन ऑलरेडी पहले से है। Then क्या करेंगे फ्रेंड्स, लास्ट में आपको माइनस करना रहता है BODMAS के अकॉर्डिंग। Then sixteen में से सिक्सटीन माइनस करेंगे, क्या आएगा आंसर आपका ज़ीरो। ये हो गया आप इस, आपका इस क्वेश्चन का आंसर। आइए फ्रेंड्स अब सेकंड क्वेश्चन देखते हैं।
देखिए फ्रेंड्स, सेकंड क्वेश्चन दिया है ब्रैकेट में minus thirty six into bracket में माइनस वन प्लस ब्रैकेट में माइनस ट्वेंटी फोर और डिवाइड सिक्स दिया गया है। तो आइए इसे सॉल्व करते हैं। सबसे पहले जो भी ब्रैकेट दिया है उसे आप हटाएंगे, क्योंकि BODMAS कहता क्या है कि सबसे पहले आप लोग ब्रैकेट हटाइए, देन माइनस थर्टी सिक्स हो जाएगा यहाँ पे, ये मल्टीप्लाई का साइन लगाएंगे और यहाँ का ब्रैकेट हटाएंगे तो माइनस वन होगा, और देन क्या करना है, प्लस है और यहाँ माइनस, ब्रैकेट हटाते हैं उसका मतलब क्या होता है, मल्टीप्लाई होता है। तो प्लस का माइनस में जब मल्टीप्लाई होता है तो क्या आता है, माइनस आता है, तो माइनस हम लोग यहाँ लिख दिए। देन क्या है आपका ट्वेंटी फोर, उसे लिख दीजिए, और देन क्या है डिवाइड का साइन है उसे लिख देते हैं, और फिर सिक्स। देन फ्रेंड्स क्या करना है इसमें आपको, अब BODMAS का रूल ये कहता है कि सबसे पहले आप लोग किसको सॉल्व कीजिए, डिवाइड को। तो देखिए डिवाइड यहाँ पर है, तो क्या करेंगे, सिक्स का ट्वेंटी फोर में डिवाइड देंगे। तो आइए पहले ये जो थर्टी सिक्स है इसे ऐसे लिख लीजिए, minus thirty six into minus one, और फिर सिक्स का ट्वेंटी फोर में आप लोग डिवाइड देंगे, कितना आएगा, फोर आएगा। और ये माइनस ऑलरेडी है तो आप लोग यहाँ माइनस करेंगे, क्योंकि यहाँ कुछ नहीं होता है, मतलब क्या होता है, प्लस होता है, प्लस का माइनस में डिवाइड देते हैं तो माइनस आता है, ठीक है। देन देखिए क्या करना है फ्रेंड्स, अब आप लोग को डिवाइड के बाद मल्टीप्लाई करना है। तो यहाँ ये चीज़ मल्टीप्लाई दिया है तो माइनस में माइनस का मल्टीप्लाई करते हैं, ये माइनस है और ये माइनस है, इन दोनों का करेंगे तो प्लस हो जाएगा, और थर्टी सिक्स का वन में करेंगे क्या आएगा, थर्टी सिक्स। देन आपको माइनस का साइन लगा देना और फोर कर देना है। देन लास्ट में क्या करेंगे फ्रेंड्स, प्लस तो दिया नहीं है तो आप लोग सीधे इसमें से इसको माइनस कीजिए, थर्टी सिक्स में से फोर माइनस करेंगे क्या आएगा आंसर, थर्टी टू। तो फ्रेंड्स इस इक्वेशन का ये आंसर हो गया। आइए अब सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, सॉरी थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। ध्यान दीजिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर थ्री कह रहा है फोर का पच्चीस माइनस ब्रैकेट में दिया गया है eighteen divided by six plus four. तो इसमें सबसे पहले आप लोग क्या करेंगे, BODMAS के रूल के अकॉर्डिंग का को सॉल्व करेंगे कि ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे। सबसे पहले आप लोग ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे, क्योंकि बी फॉर ब्रैकेट होता है, उसके बाद ऑफ आता है, और ऑफ मतलब क्या होता है, का होता है। देन आइए चार का पच्चीस उसी तरह लिख दीजिए और माइनस, अब इस ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे तो सिक्स का एटीन में भाग देंगे, कितने बार कटेगा, थ्री बार कटेगा। तो यहाँ अब आप लोग थ्री लिख देंगे और ब्रैकेट अपने आप ख़त्म हो जाएगा। देन क्या करना है आप लोगों को, प्लस का साइन लगाना है और फिर फोर लिख देना है। ओके, देन क्या करना है अब आप लोग को, का वाला सॉल्व करना है, क्योंकि BODMAS के अकॉर्डिंग ब्रैकेट के बाद क्या आता है, का आता है। तो फोर का, और का मतलब क्या होता है, मल्टीप्लाई का साइन, ठीक है। Twenty five minus three plus four, तो अब आप लोग कर लीजिए फोर का ट्वेंटी फाइव में मल्टीप्लाई कितना आएगा, हंड्रेड आएगा, ठीक है। देन क्या करना है, माइनस थ्री प्लस फोर वैसे ही लिख देना है। देन आप लोगों को क्या करना है, BODMAS के रूल के अकॉर्डिंग प्लस का वाला सॉल्व करना है। तो यहाँ प्लस फोर दिया है और यहाँ प्लस हंड्रेड। बताए हैं बार बार कि जैसे यहाँ कोई साइन नहीं होता है मतलब क्या होता है, प्लस होता है। तो प्लस हंड्रेड और प्लस फोर एक साथ आप लोग कर लीजिए, ठीक है। और फिर लास्ट में जो माइनस थ्री होता है उसको यहाँ लिख लीजिए। देन क्या होगा friends, hundred plus four add करते हैं आता है आपका one hundred four minus three. Then क्या होगा, वन हंड्रेड फोर में से माइनस थ्री घटाएंगे कितना आएगा आंसर, वन हंड्रेड वन। ये फ्रेंड्स इस इक्वेशन का आंसर हो गया। आई थिंक आप लोगों को समझ में आया होगा। आइए फोर्थ नंबर क्वेश्चन देखते हैं। ध्यान दीजिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर फोर बोल रहा है कि ब्रैकेट में माइनस फाइव है, फिर माइनस, फिर ब्रैकेट में माइनस फोर्टी फाइव, फिर डिवाइड है, फिर ब्रैकेट में फिफ्टीन है, फिर प्लस है, फिर ब्रैकेट में माइनस थ्री है, फिर इंटू फाइव है। तो सबसे पहले आप लोगों को क्या करना है, जितने भी ब्रैकेट्स हैं उन्हें हटाना है। तो आइए पहला ब्रैकेट हटाते हैं तो माइनस फाइव हो जाएगा। देन यहाँ माइनस और यहाँ माइनस, हमने अभी आपको पहले ही बताया है कि माइनस और माइनस दिया है और बीच में ब्रैकेट है, तो ब्रैकेट मतलब क्या होता है, मल्टीप्लाई। तो माइनस में माइनस का मल्टीप्लाई होता है आपका प्लस, ठीक है। और ये ब्रैकेट ओपन हो जाएगा, यहाँ हो जाएगा फोर्टी फाइव, ठीक है। फिर डिवाइड का साइन लगाएंगे और यहाँ पर कोई साइन नहीं है, मतलब यहाँ प्लस है तो सीधे आप उसी तरह लिख देंगे, ओके। देन यहाँ क्या करेंगे, यहाँ प्लस है और यहाँ माइनस है, देन ब्रैकेट हटाएंगे तो यहाँ भी मल्टीप्लाई होगा और प्लस का माइनस मल्टीप्लाई होता है, क्या होता है, माइनस आता है। देन क्या करेंगे, थ्री आप लिख लेंगे, ब्रैकेट हट जाएगा, इंटू फाइव, ठीक है। देन अब आप लोग BODMAS के रूल के अकॉर्डिंग क्या करना रहता है, अब आप लोग को डिवाइड का साइन सॉल्व करना रहता है। तो माइनस फाइव प्लस फिफ्टीन का जब आप फोर्टी फाइव में डिवाइड देंगे कितने बार में कटेगा, थ्री टाइम्स कटेगा, थ्री लिख लेंगे। देन ये जो माइनस थ्री है ये आप ऐसे ही लिख लेंगे, इंटू फाइव कर लेंगे। फिर BODMAS के रूल के अकॉर्डिंग डिवाइड के बाद क्या आता है, मल्टीप्लाई। देन इसे आप लोग सॉल्व करेंगे तो minus five plus three minus three into five क्या हो जाएगा आपका, फिफ्टीन, ओके। देन क्या करना है अब आप लोग को, प्लस सॉल्व करना है। तो प्लस तो कुछ दिया नहीं है, ओनली क्या दिया गया है, प्लस थ्री। तो आप लोग इसको जब सॉल्व करेंगे तो माइनस फाइव में से प्लस थ्री घटाएंगे तो फाइव में से थ्री घटाते हैं क्या आता है, टू आता है। और ये बताइए क्या बड़ा है, थ्री बड़ा है कि फाइव बड़ा है, फाइव बड़ा है तो फाइव के आगे कौन सा साइन है? माइनस है, तो माइनस आप लोग लगा देंगे। और लास्ट में बचता है माइनस फिफ्टीन, तो उसी तरह आप लोग लिख देंगे। देन लास्ट में क्या करना है, टू और फिफ्टीन आप लोग ऐड कर देंगे, कितना आएगा? सेवनटीन, और ये माइनस का साइन लगा देंगे, क्योंकि आप लोगों को पता है कि जब भी माइनस माइनस दिया रहता है और क्वेश्चन में टू हो फोर हो कुछ भी हो तो आपस में ऐड कर देते हैं और माइनस का साइन लगा देते हैं। तो फ्रेंड्स इस क्वेश्चन का ये आंसर हो गया। आई थिंक आज का वीडियो जो है आप लोग के लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। Simplification के क्वेश्चन किसी भी प्रकार के हैं तो आप लोग इस टाइप से सॉल्व करेंगे। नेक्स्ट डे फ्रेंड्स हम लोग फिर एक नए टॉपिक के साथ आएंगे। तो आज के लिए इतना ही। Thank you very much.